शांति। आज 19 मार्च 2022 भारत में शनिवार है। It's Saturday in Bharat. आज की मुरली का जादुई रहस्य स्वयं को प्रेरणा देने के लिए magical secrets of today's murli for motivating the self. बहुत अच्छा मोटिवेशन बाबा के बच्चे बनाए रखते हैं और रखा है कई भाई बहनों ने, जो अपना अनुभव सुनाते हैं तीव्र पुरुषार्थ का, व्हाट्सएप पे मैसेज भेजते हैं, फ़ोन भी करते हैं, तो दिखाई देता है कि इन आत्माओं में लगन है, लक्ष्य रख के चल रहे हैं। कई भाई बहनों ने 108 की माला का लक्ष्य रखा हुआ है और मुरलियों का रेफरेंस बताते रहते हैं। Hats off to the souls, क्योंकि बहुत कम बच्चे <clears throat> इस सतोप्रधान मोड में अपने आप को रख पाते हैं। आज वैसे भी श्रीमद् भगवत गीता स्टडी ग्रुप में हम गुणत्रय विभाग ये चौदहवा अध्याय देखने वाले हैं, जिसमें सतो रजो तमो की गहराई में जाने वाले हैं। त्रिगुणात्मक प्रकृति और ड्रामा बताया हुआ है, शास्त्रों में भी इसका बहुत गहराई से वर्णन आया है। तो सतोप्रधान मोड माना जिनकी बुद्धि में परमात्मा और उनके द्वारा बताई गई बातें ही निरंतर रहती है, उनको सतोप्रधान मोड में कहा गया है। तो ज्ञान, ये ईश्वरीय ज्ञान, ये सतोप्रधान मोड में ही बुद्धि में चल सकता है। एक प्रश्न डबल फॉरेनर्स विशेष बाबा को पूछते थे कि बाबा अंतिम विनाश के समय हमारा क्या होगा, हम मधुबन पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे? तो बाबा ने उसका जवाब दिया था, उसका आधार है बुद्धि की लाइन क्लियर होना। तो प्रश्न आया फिर कि बुद्धि की लाइन किसकी क्लियर होगी? तो बाबा ने जवाब दिया, जिनकी बुद्धि में, अंडरलाइन करना इस वाक्य को, जिनकी बुद्धि में बाप और बाप के द्वारा बताई गई बातें होगी, उनकी बुद्धि की लाइन क्लियर होगी। और जैसे टेलीफोन की घंटी बजती है वैसे उनके अंदर घंटा बजेगा और वो जिस प्लेन में बैठेंगे, जिस ट्रेन में बैठेगी, वो आखिरी प्लेन या ट्रेन होगी, उसके बाद सब कैंसिल हो जाएंगे और वो मधुबन में पहुंच जाएंगे। तो पुरुषार्थ का आधार है कैचिंग पावर। इसके ऊपर पूरी मुरली चली हुई है, कैचिंग पावर। योग माना और कुछ नहीं, लेकिन कैचिंग पावर है। बाबा से ज्ञान गुण शक्ति या कैच करना, यही योग है। तो कैचिंग पावर अच्छी बनाने के लिए बुद्धि को हमेशा ईश्वरीय ज्ञान योग में बिजी रखना चाहिए। जो भी भाई बहनें कंप्लेंट करते हैं कि माया आती है, तो माया इसलिए आती है क्योंकि हमको अपने आप को श्रेष्ठ संकल्प, बोल और कर्म में बिजी रखना नहीं आता है। बाबा ने कहा है कि बाबा के बच्चे तीन स्टेज से जाते हैं, वर्णन, मनन और मगन अवस्था। मगन अवस्था तो फाइनल स्टेज है। योग की डेफिनेशन भी बाबा ने दी है। योग माना लगन में मगन हो जाना, एक परमात्मा के लगन में मगन हो जाना, यही योग है। लेकिन मगन के पहले आती है मनन अवस्था। वर्णन तो चलो भक्ति मार्ग में भी कहते हैं, वर्णन करते रहते हैं, भगवान की महिमा करते रहते हैं, लेकिन भक्ति में भावना होता है और ज्ञान में निश्चय होता है। निश्चय का आधार होता है अनुभव। तो बाबा के बच्चे भी ज्ञान में आने के बाद बहुत सारी बातें वर्णन करते हैं। तीन लोक है, चौरासी जन्म है, पांच हजार का चक्र है, वगैरह वगैरह। ये वर्णन हो गया। तो वर्णन के आगे की स्टेज है मनन करके उसमें से मक्खन निकालना और शक्ति स्वरूप बनना। तो शक्ति स्वरूप बनने में नंबर बन जाते हैं, क्योंकि मनन सही यथार्थ रूप में आता नहीं। अगर मनन अच्छी तरह से चलता है तो मनन से अवस्था बनती है। कई बाबा के बच्चे ये भी प्रश्न पूछते हैं कि अशरीरी अवस्था, व्यक्त अवस्था, निराकारी अवस्था, ये क्या है? तो हमेशा ध्यान रखो कि दो शब्द है, एक अभ्यास और एक अवस्था। अभ्यास से अवस्था बनती है, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं चाहिए। आप जिस चीज का अभ्यास करोगे वैसे आपकी अवस्था बनेगी। तो अशरीरीपन का अभ्यास करेंगे तो अशरीरी अवस्था बनेगी। अव्यक्त में रहने का अभ्यास करेंगे तो आप व्यक्त भाव और भावना से परे रहेंगे। तो अभ्यास से अवस्था बनती है और पूरा खेल अभी अभ्यास का ही है, क्योंकि ज्ञान को समझना रिलेटिवली इजी है। हालांकि ज्ञान की गहराई में जाना कठिन होता है, लेकिन ज्ञान को समझना <clears throat> ऊपर ऊपर से वो इजी है, गहराई में जाना हर एक की बुद्धि का खेल है। जैसे वो गोताखोर समुंदर की गहराई में जाते हैं, उनको नए नए रत्न प्राप्त होते हैं, तो रत्न प्राप्त होने पर खुशी होती है। ऐसे ही ज्ञान के गहराई में मनन चिंतन करते हैं और नई पॉइंट मिलती है जिसको बुद्धि स्वीकार करती है, तो बहुत खुशी होती है। तो ये सब नंबरवार बाबा के बच्चे हैं। कहने का भाव आज के मुरली का सार, दो ही शब्द, वैसे तो बहुत सारे दो शब्द बाबा ने कहे हुए हैं, लेकिन आज की मुरली में बाबा ने कहा पूरा खेल दो शब्दों के ऊपर है, वर्षा और श्राप। बाप वर्षा देता है, रावण श्राप देता है। आज के मुरली में बहुत सारे नए शब्द भी आए हैं, जैसे बाबा हमेशा ब्राह्मण वर्ण कहता है, देवता वर्ण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र वर्ण कहते हैं, लेकिन आज बाबा ने ईश्वरीय वर्ण भी कहा है। ब्राह्मण वर्ण अलग है और ईश्वरीय वर्ण अलग है, क्योंकि ईश्वरीय वर्ण माना परमधाम में जाना, ऐसे आज के मुरली में आया है। तो नया शब्द है ईश्वरीय वर्ण। हम ब्राह्मण बनते हैं तो वो ब्रह्मा की संतान है, उसको ईश्वरीय वर्ण नहीं कहा। ईश्वरीय वर्ण परमधाम में जाने के बाद होता है। तो ये नया शब्द आज के मुरली में आया हुआ है और बाबा ने आज पूरी मुरली में कहा हुआ है कि देखो, बाबा दो शब्द पहले भी कहते थे, आप दो दो शब्दों की लिस्ट बना सकते हैं। जैसे श्याम सुंदर शब्द है, है ना, दिन रात का शब्द है, ब्रह्मा का दिन और ब्रह्मा की रात। तो बाबा बहुत मुरलियों में सुखधाम और दुखधाम ये शब्द इस्तेमाल करता था, लेकिन आज बाबा ने कैटेगोरिकली कहा है कि धाम केवल पवित्रता के साथ जाता है शब्द। ये नई बात है, फिर बाबा ने करेक्ट किया है, धाम केवल पवित्र स्थान के साथ जाता है और ये नर्क को धाम नहीं कह सकते, इसलिए दुख का लोक कहा है, जिसको शास्त्रों में शब्द है मृत्यु लोक और अमर लोक। तो धाम के बजाय मृत्यु लोक और अमर लोक ये शब्द है। तो आज बाबा ने ये भी करेक्ट किया है कि ये दुख का लोक है। जैसे त्रिलोक का गायन है, साकार लोक, आकार लोक, निराकार लोक, लेकिन ये लोक जो है वो दुख का लोक है और यहाँ से हमको बाबा सुख धाम में लेके जाते हैं, शांति धाम में लेके जाते हैं और ये दोनों धाम पवित्र है। तो शब्दों का आ, हमको बहुत संभाल के इस्तेमाल करना चाहिए और जैसे शब्द हम इस्तेमाल करते हैं वैसे भावना अंदर जागृत हो जाती है। अभी कई सारे भाई बहनें पवित्रता के ऊपर प्रश्न पूछते हैं, काम विकार उन्हें सताता है, कामनाएं सताती है, बुद्धि स्थिर नहीं हो पाती है, तो दुखी रहते हैं, परेशान रहते हैं। तब हम उनको संकल्प देते हैं कि अपने आप को परम पवित्र आत्मा समझो। तो बुद्धि इस संकल्प को स्वीकार नहीं करती कि परम पवित्र है, क्योंकि किए हुए कर्म याद आते हैं, विकार में गए हैं वो याद आता है, या विकारी दृष्टि वृत्ति याद आती है, इंद्रियां परेशान करते हैं, वो सब बातें याद आती है। तो बुद्धि स्वीकार नहीं करती कि हम पवित्र है। और पूरा खेल इसी के ऊपर है कि कितने श्रेष्ठ संकल्प बुद्धि स्वीकार करती है। जितनी बुद्धि स्वच्छ होगी उतने ये संकल्पों में स्थित होना इजी होता जाएगा। जितना हमारा देहभान और अभिमान कम होते जाएगा, उतना हम श्रेष्ठ संकल्पों में स्थित होने लगेंगे। तो आते हैं इन दो शब्दों के ऊपर, वर्षा और श्राप। साइकोलॉजी के हिसाब से, मनोविज्ञान के हिसाब से ये शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है। Hats off to those souls who have written the scriptures in the Bhakti Marg. उन सब आत्माओं को सचमुच में नमस्कार है जिन्होंने भक्ति मार्ग में शास्त्र लिखे हैं, क्योंकि बहुत सारे गुह्य राज मनोविज्ञान के शास्त्रों में आए हुए, पकड़ने वाला पकड़े। हम तो इसके ऊपर पूरा सेशन लेते हैं, सबकॉन्शियस माइंड का पावर, क्योंकि ये शब्द एक्सेप्टेबल शब्द है, बहुत लोगों ने स्वीकार किया है। अंतर्मन की शक्तियाँ, आत्मा बित्मा शब्द थोड़ा डिस्कनेक्ट हो जाते हैं लोग, तो हम जब सेशन लेते हैं पब्लिक में लोगों के लिए, तो हम सबकॉन्शियस माइंड को इस्तेमाल करते हैं। माना आपके अंदर की जो छिपी हुई शक्तियां हैं, आत्मा कहने से बजाय आपके अंदर जो शक्तियां हैं उनको जागृत करना, ये शब्द या भाव हम जब लोगों के सामने रखते हैं तो उसको स्वीकार करते हैं। तो शास्त्रों में ये श्राप और वर्षे के ऊपर बहुत अच्छा वर्णन आया हुआ है। तो एक कहानी जो याद आती है भस्मासुर की, आप सबने सुनी होगी। भस्मासुर दैत्य असुर था और उसने शिव को प्रसन्न करके वरदान ले लिया कि जिसके ऊपर वो हाथ रखेगा वो खत्म हो जाएगा। अभी अहंकार असुरों का लक्षण है। हम सोलहवें अध्याय में दंभो दर्प अभिमान क्रोध पारुषमेव च, ये छह लक्षण देखने वाले हैं आसुरी प्रवृत्ति के। तो उसमें अहंकार एक लक्षण है और क्रोध भी लक्षण है। <clears throat> बाबा इनको भूत कहते हैं। तो सबको खत्म करते करते वो देवताओं के ऊपर हाथ है तो देवताएं डर जाते हैं। और हमेशा ये सीन दिखाया हुआ है कि इंद्र को सब सबसे ज्यादा इनसिक्योरिटी होती है, वो जाता है विष्णु के पास, तो विष्णु मोहिनी रूप धारण करता है और मोहिनी रूप करके धारण करके वो दैत्य का को डांस करना करने के लिए प्रवृत्त करता है। और डांस करते करते मोहिनी रूप जो है वो अपने सिर के ऊपर हाथ रखती है और वैसे ये असुर भी उसको कॉपी करता है और अपने सिर के ऊपर हाथ रखता है और स्वयं भस्म हो जाता है। तो ये भस्मासुर की कहानी है कि जिन्होंने खुद को भस्म किया। तो वर्षा और श्राप, ये जो दो शब्द है जिसको वर्षा और वरदान भी कह सकते हैं। आज मुरली के वरदान में ये आया हुआ है, बाप से वर्षा, टीचर से पढ़ाई, सोर्स ऑफ इनकम और सदगुरु से वरदान। तो वर्षा और वरदान प्राप्त करना और या तो श्रापित करना स्वयं को, ये सबका आधार हम है। थोड़ा श्रीमद् भगवत गीता को रिवाइज करते हैं। आ, आगे जब हम मास्टरी क्लासेस में जाएंगे तो श्रीमद् भगवत गीता से कुछ प्रिंसिपल्स हम निकालेंगे, श्लोक निकालेंगे जिसको डेली लाइफ में अप्लाई कर सकते हैं। श्रीमद् भगवत गीता हमको रोज के जीने में बहुत सारी प्रेरणाएं देती है।
और ये जो श्लोक है अभी बताने जा रहा है, ये तो बहुत पावरफुल है, जो फंडामेंटल कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन हम कहते हैं अंग्रेजी में, माना सोच में हमारे जो दोष है उसी को दूर करता है ये। मेजॉरिटी आत्माएँ, मनुष्य आत्माएँ आ, जो गेम्स खेलती है, साइकोलॉजी में इसको हम कहते हैं गेम्स या ड्रामा। ये साइकोलॉजी का शब्द है, बाबा का शब्द नहीं है। <clears throat> इसके ऊपर किताब भी लिखी हुई है, वो किताब का नाम है games people play, international best seller book है कि लोग कैसे एक दूसरे को रिलेशनशिप में मैनिपुलेट करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। देखो <clears throat> दुनिया में बहुत अच्छी कहावत है, उसमें एक कहावत है कि चीज़ें इस्तेमाल करने के लिए बनी हुई है और इंसान प्यार के लिए बने हुए हैं। लेकिन कलयुग में इंसानों का इस्तेमाल किया जाता है और चीज़ों से प्यार किया जाता है, ये फर्क है। तो गेम्स जो लोग प्ले करते हैं, साइकोलॉजिकल डिफेंस मैकेनिज्म इसको कहते हैं। आपको इसके बारे में विस्तार चाहिए तो आ, सचिन भाई के ईगो डिफेंस मैकेनिज्म करके बहुत फेमस हुई सीरीज ईगो डिफेंस मैकेनिज्म, ये साइकियाट्री के बहुत पावरफुल डिफेंस मैकेनिज्म है। न्यूरोटिक, साइकोटिक और मैच्योर डिफेंस मैकेनिज्म तीन प्रकार की होती है। अगर आप इन एपिसोड को समझ जाएँगे तो माया कैसे खेल करती है, जिसको बाबा ने भी मुरली में बहानेबाजी की माया या और कई माया के प्रकार बताए हुए हैं, ये बहुत विस्तार से सुनाया गया है। तो आप ज़रूर ईगो डिफेंस मैकेनिज्म की सीरीज को सुने। किसी को चाहिए तो आप मुझे रिक्वेस्ट भेज सकते हैं ताकि मैं आपको उस वीडियो का लिंक भेज दूं, क्योंकि इंटरव्यू लेने वाले भी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, साइकोलॉजी की पढ़ाई की हुई है, तो बहुत अच्छा सेशन रहा। तो सूक्ष्म माया के रूपों को हम पकड़ सकते हैं। तो गेम्स पीपल प्ले में आ, ये बताया गया है कि कैसे हम स्वयं को श्राप और वरदान देते हैं। आपको जानबूझ के इन किताबों का रेफरेंस हम बता रहे हैं ताकि जिसको इंटरेस्ट है वो इसको गहराई से समझ सकते हैं। तो वर्षा कब मिलता है, श्राप कब मिलता है, प्लीज अंडरस्टैंड, इसको बहुत ध्यान से सुनना कि वर्षा कब मिलता है, श्राप कब मिलता है। हमारे मन को अगर हमने समझ लिया तो हमारा लाइफ बहुत इजी हो जाएगा। मैकेनिज्म को समझना है कि ये कैसे काम करता है, कैसे हमको बंधन उत्पन्न करता है और कैसे बंधन मुक्त करता है। और कई भाई बहनें इस चक्रव्यूह में फंसे रहते हैं, जैसे वो अर्जुन का पुत्र <clears throat> Abhimanyu चक्रव्यूह में फंस गया, अंदर जाना तो आता है लेकिन बाहर आना नहीं आता है। तो ये सबकॉन्शियस माइंड, हमारा अंतर्मन अपने दाव पेच बदलता रहता है। जैसे आपका मुंह बदल गया उसका मुंह बदल जाता है और बहुत सूक्ष्म होते जाता है और पता भी नहीं चलता है कि हम माया में फंसे हुए हैं। ये इसकी सबसे बड़ी चाल होती है। एग्जाम्पल देंगे तो समझना है, जब भी हम, अभी बाबा ने तो बहुत गहराई में बताया, जब भी हम किसी भी प्रकार का व्यर्थ और निगेटिव संकल्प करते हैं, तब हम अपने आप को श्रापित कर रहे होते हैं। डबल अंडरलाइन इस बात को, जब भी हम किसी भी प्रकार का व्यर्थ और निगेटिव संकल्प करते हैं तब हम अपने आप को श्रापित कर देते हैं। अभी श्राप कैसे मिलता है? ये सब ऑटोमेटिकली काम करता है, इसमें कुछ भगवान कुछ नहीं करता है। लौकिक में बिलीफ है कि भगवान ही सुख और दुख देता है, तो ये भगवान सजा नहीं देता है, सजा ऑटोमेटिकली मिलती है, ऑटोमेटिक है, इसको भस्मासुर कह सकते हैं। जब भी मैं खुद के प्रति या औरों के प्रति व्यर्थ और निगेटिव संकल्प क्रिएट करती हूँ, तब मैं श्रापित कर रही हूँ। कई सारे बाबा के बच्चे माया के प्रभाव में आके, जैसे आज बाबा ने कहा ना, ट्रेटर बनते हैं। अभी ऐसे भी बाबा के बच्चे देखे, बहुत निश्चय बुद्धि थे, लेकिन एक कड़ा संस्कार जिसको परिवर्तन नहीं कर पाए, फिर वो काम का संस्कार है, क्रोध का संस्कार है, लोभ का संस्कार है, मोह का संस्कार है, एक, एक वीकनेस या आलस्य का ही संस्कार है या ईगो का संस्कार है, आपको ज्ञान से बाहर फेंक सकता है अगर आप गाफिल रहे, गफलत में रहे। इसलिए बहुत अटेंशन देना है कि मेरे अंदर कोई भी संस्कार, और ऐसे भी नहीं समझे छोटा सा है, थोड़ा सा है, कवर कर लेंगे, सॉरी रॉन्ग, आप पहचान नहीं पा रहे आपका युद्ध किसके साथ है। सर्वशक्तिवान माया है और वो अपना अंतिम दाव पेश लड़ाने वाली है, आपको ऐसे नहीं छोड़ने वाली है। बाबा ने मुरली में कहा, आधा कल्प के आप उसके कस्टमर है और कोई भी कंपनी अपने कस्टमर को छोड़ती नहीं है। आपको क्या अनुभव सुना है इसके ऊपर? हम डी एडिक्शन में सेवाएँ देते हैं, तो डी एडिक्शन में जो ड्रग्स लेने वाले होते हैं, बहुत कड़ा उनको विड्रॉल होता है, तो घर वाले बहुत परेशान होकर उनको डी एडिक्शन सेंटर में एडमिट कर लेते हैं। आपको हैरानी होगी, धक्का भी लगेगा कि ये जो ड्रग्स बेचने वाले लोग इतने शातिर होते हैं, वो अपना अड्डा वो डी एडिक्शन सेंटर के बाहर ही बना लेते हैं, क्योंकि उनको पता है उनका गिराईक अंदर है और उसको ये ड्रग्स चाहिए। तो डी एडिक्शन सेंटर के बाहर ही राह देखते रहते, कब ये बाहर आए और कब हम इसको पकड़े। वो अपने कस्टमर को नहीं छोड़ते। तो जैसे ये ड्रग वाले अपने कस्टमर को नहीं छोड़ते, वैसे माया भी अपने गिराई को नहीं छोड़ती है। वहीं से एंट्री करेगी जहां पे आपकी कमजोरी होगी। बाबा ने एक मुरली में कहा, जैसे आजकल के चोर जो होते हैं, पहले के चलो डाकू थे, घोड़े के ऊपर आते थे, लूट के चले जाते थे, आजकल के तो शातिर है। बाबा ने कहा एसी डक में से आते हैं, वेंटिलेटर डक में से अंदर घुसते हैं। कई बैंक रॉबरी तो ऐसे हुई है कि बैंक के बाजू में जो भी बिल्डिंग है वहां पे कमरा लेके जमीन के अंदर खड्डा करके बैंक में चले जाते हैं।
तो चोर वहाँ से एंट्री करता है जहाँ पे आपने कमजोरी छोड़ी है। तो किसी भी प्रकार की कमजोरी संकल्प वचन कर्म में, संबंध संपर्क में, बाबा ने तो इतनी सूक्ष्मता से हमको इसके ऊपर ध्यान खिंचवाया है। जैसे फैमिलियरिटी की बात लेको, देखो शब्द क्या है, फैमिलियरिटी। फैमिलियरिटी का अर्थ क्या हुआ? फैमिलियरिटी माना इनके साथ बात करना अच्छा लगता है, इनकी कंपनी अच्छी लगती है, इनकी विशेषता अच्छी लगती है। बाबा ने कहा ये विशेषता नहीं, ये माया है। किसी से प्रेरणा लेना अलग बात है, किसी से प्रभावित होना अलग बात है। तो बाबा ने कहा ये फैमिलियरिटी का भी नशा जो होता है उसको काम का हल्का नशा कहा गया है। दो बहनों का आपस में प्यार हो जाता है, दो भाइयों का प्यार हो जाता है, या भाई बहनों का प्यार हो जाता है। फैमिलियरिटी, इनके साथ बात करना अच्छा लगता है। प्लीज अंडरस्टैंड, ये सूक्ष्म में माया है, ऐसे बाबा ने मुरली में कहा है। तो कहने का भाव ये है कि सूक्ष्म कोई दरवाजा हम खुला नहीं छोड़े, नहीं तो माया चोरी कर लेगी। माया बहुत बड़ा चोर है। हमारी ज्ञान गुण और शक्तियां, सबसे बड़ा वार जो माया करती है वो बुद्धि के ऊपर ही करती है। बाबा ने मुरली में कहा है कि माया इतनी शातिर है कि उसको पता है कि ये जो बच्चे हैं शिव बाबा के, ये शक्ति कैसे खींचते हैं शिव बाबा से, तो बुद्धि के ऊपर खींचते हैं। तो अगर मैं इनके बुद्धि के ऊपर अटैक करूं तो ये शक्ति खींच नहीं पाएँगे और ये मेरे फिर से गिरायक बन जाएँगे। तो जो गायन है कि महारथियों को भी माया ने परेशान कर दिया, तो वो यही गायन है कि बुद्धि में रियलाइजेशन पावर को खत्म कर देती है माया। माना गलत कर रहे हैं, वो गलती का रियलाइजेशन ही नहीं है, या तो बहुत अपने आप को डांटते रहते हैं, मेरे से गलती हो गई, गलती हो गई, वो भी गलत है, या तो रियलाइजेशन ही नहीं है। दोनों में से सूक्ष्म अगर देखा जाए तो रियलाइजेशन ही नहीं है कि मैं गलत हूं करके, मैं राइट हूं, यही सिद्ध करेंगे। तो ये माया के वार को समझना है। बाबा ने कहा जैसे वो लौकिक में चोर होते हैं, वो अकेला करते हैं दुश्मन को और फिर उसको मारते हैं, ऐसे ही माया क्या करती है, माया ने पता कर लिया कि इनको शक्ति लेने का आधार बुद्धि है। जब तक इनकी बुद्धि स्वच्छ है, पवित्र है, तब तक ये बाबा से शक्ति लेंगे और ये मेरे मुरीद नहीं बन सकते। तो माया क्या करती है, बुद्धि में व्यर्थ संकल्प उत्पन्न करती है, आलस्य उत्पन्न करेगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। आप तीव्र पुरुषार्थी है तो आप सोचेंगे अरे ये तो चलता ही रहता है, रोज ही है, आज एक दिन नहीं किया तो क्या होगा। तो तीव्र पुरुषार्थी को माया डायरेक्ट नहीं बाहर भेजेगी, पहले उसके अंदर आलस्य और अलबेलापन पैदा करके उसको पहले साधारण पुरुषार्थी बनाएगी। देखो माया के स्टेप्स देखो, पहले साधारण पुरुषार्थी बनाएंगे, साधारण पुरुषार्थी बना के उसके अंदर ऐसे संकल्प उत्पन्न करेंगे, अरे नहीं बाबा के ही तो है, बाबा को जीवन दिया है, हमको वर्षा नहीं मिलेगा तो किसको मिलेगा। अभी ये शब्द बहुत डेंजरस है, हम नहीं बनेंगे तो कौन बनेंगे, हम ही कल्प कल्प के बने हुए हैं, वगैरह वगैरह। ये संकल्प आपको साधारण पुरुषार्थी के लिस्ट में, क्योंकि आप तीव्रता से नीचे आ गए, आपकी एफिशिएंसी कम हो रही है, आपको पता भी नहीं चलेगा, और फिर साधारण पुरुषार्थी के बाद सीधा बाहर फेंक देंगे। इतना तो चलता है। अभी संपूर्ण कौन बने हैं, महारथी भी गलतियां करते हैं, मैंने किया तो क्या होगा, तो क्या किया, अपने आप को डिफेंड किया कि वो करता है, मैंने किया तो क्या हो गया। ये है माया की रॉयल एंट्री। इसीलिए बाबा कहता है दूसरों को नहीं देखो, दूसरा कौन क्या कर रहा है। See father follow father, see father follow father, do not follow brother and sister, क्योंकि ब्रदर एंड सिस्टर कंप्लीट नहीं है, भले कोई भी हो। महारथियों से भी समय समय पर गलती होती है, हालांकि वो रोल मॉडल है। तो हमको केवल विशेषता देखनी है और तीव्र पुरुषार्थी आत्माओं का संग रखना है, तभी हम माया से बच पाएंगे। तो फिर से अंडरलाइन करते हैं, जब भी कोई आत्मा व्यर्थ और निगेटिव के वार में होती है तब वो अपने आप को श्रापित करती है। अगर कोई बीके भाई बहन सोचते हैं कि वो कैसे पुरुषार्थ करता है, वो कैसे करता है, मैं देखता हूँ, मैं उसको करने नहीं दूंगा, श्रापित कर रहे हैं अपने आप को। ये क्रोध का अंश है। किसी के ऊपर गुस्सा होता है तो उसको विरोध करने लग जाते हैं, उसका अपोजिशन करते हैं, किसी की ग्लानि करते हैं। हमको न किसी की ग्लानि सुननी है न करनी है, पर ये सब माया कराती है under the effect of vices, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, आलस्य, ईर्ष्या, ये सब कर्म कराते हैं। और वंडर लगता है अच्छे अच्छे बाबा के बच्चे इसमें फंस जाते हैं। अभी आपको कितने एग्जाम्पल इसके ऊपर सुना है। एक आत्मा जो कि भट्टियां कराने वाली आत्मा, सोचो भट्टी कराने वाली आत्मा, अपना भोजन खुद क्वाइट टाइम करके हम चार्ट रखते थे, तो साइलेंस का चार्ट रखने वाली आत्मा, मुरली में बिल्कुल नहीं बोलने वाली, आ, इतनी श्रेष्ठ पुरुषार्थी आत्मा, क्या हुआ, धीरे धीरे डिप्रेशन में गए, अकेलापन आने लगा। अभी ऐसे समय पर वो बात कर सकते थे लेकिन बात नहीं किया, क्योंकि खुद का अहंकार कि मैं श्रेष्ठ पुरुषार्थी हूँ। धीरे धीरे इतना डिप्रेशन में गई कि बहुत डिफिकल्ट हुआ, फिर सबको पता चलने लगा तो स्थान छोड़ के दूसरे स्थान पर चले गए। ये भी सूक्ष्म में अहंकार है। वहां जाके फिर माया का वार हुआ, बोला अभी अकेला कब तक चलेंगे, कितने साल अपने हाथ से खाना बनाएंगे, वही ड्यूटी, खाना, पुरुषार्थ। तो डिप्रेशन में जाने के बाद ऐसे संकल्प आने लगे कि अकेला तो जीवन जिया नहीं सा जा सकता, बीमार पड़ेंगे तो हमको कौन देखेगा। अब ये संकल्प आया तो फिर साथ ढूंढने लगे। फिर दूसरी भी आत्मा, वो भी अभी क्या बताए, नाम ले नहीं सकते हैं, निमित्त आत्मा, जिन्होंने उनका कोर्स किया था वो आत्मा उसको भी बीमारी आ गई, वो भी सोचते कौन देखेगा, कैसे होगा हमारा, और ड्रामा प्लान अनुसार ही होता है। फिर दोनों ने बाबा का हाथ छोड़ दिया। आज वो ज्ञान में नहीं है, इतने श्रेष्ठ पुरुषार्थी आत्मा। लेकिन गलती कहाँ हुई कि आप अकेला महसूस कर रहे हैं, आपको किसी का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, तो आपको सपोर्ट लेना चाहिए, बात करनी चाहिए, अपने अहंकार में नहीं रहना चाहिए। हर चीज का इलाज है। Only you have to meet and talk to the right person. तो इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझना है, गहराई में जाके इसको समझना चाहिए कि माया किसी को भी नहीं छोड़ती है। जहां कमजोरी देखी वहां से माया ने एंट्री कर लिया। तो बहुत सूक्ष्मता में अपनी चेकिंग करो आज कि मेरे अंदर कोई ऐसी कमजोरी तो नहीं है जहां से माया एंटर करे, और उस होल को प्लग कर दो। तो अपने आप को श्रापित करने के बजाय वर्षा आप दे सकते हैं, वरदान दे सकते हैं। थोड़ा और गहराई में जाएंगे। जब भी हम ये संकल्प करते हैं कि मेरे से नहीं हो सकता, मैं माया के साथ युद्ध नहीं जीत सकता, माया बहुत शक्तिशाली है, मेरा काम क्रोध लोभ का संस्कार जाता नहीं है, मोह का संस्कार जाता नहीं है। जैसे ही आपने ये थॉट किया, आपका सबकॉन्शियस माइंड एक ही जवाब देता है, तथास्तु, ऐसे ही होगा। सो प्लीज अंडरस्टैंड this, ये ऑटोमेटिक होता है। आपने जैसे ही सोचा मैं नहीं कर सकता, अंदर से वैसे ही होगा। As you think so you become. हमारा गीत है, जैसा सोचोगे तुम वैसा बन जाओगे। इसीलिए नो मैटर what, चाहे कुछ भी हो जाए, stay positive, stay firm. Positive, powerful, purposeful thinking, thoughts हमेशा रखने चाहिए कि मैं कर सकता हूँ। देखो हमारे अब्दुल कलाम, आदरणीय डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो ऑनरेबल एक्स प्रेसिडेंट रह चुके हैं, वो पांच एफर्मेशन रोज सुबह करते थे, पांच संकल्प। I am the best, I am the winner, I can do it, today is my day and God is with me. ये पांच संकल्प वो करते थे कि मैं बेस्ट हूँ, मैं विनर हूँ, मैं कर सकता हूँ, आज का दिन मेरा है और स्वयं सर्वशक्तिवान मेरे साथ है। एक आत्मा जो साइंटिस्ट है, इन पांच संकल्पों के आधार से अपने दिन की शुरुआत करता है, उसका दिन कितना सुंदर जाता होगा। तो हम तो बाबा के बच्चे हैं, हमको तो 300 स्वमान की लिस्ट मिली हुई है। आप उसमें अपने आप को बिजी रखो और कभी भी गलती से भी व्यर्थ और निगेटिव थॉट अपने माइंड में आने मत देना, क्योंकि जैसे ही ये थॉट आया आप अपने आप को श्रापित कर देंगे। तो अपने आप को श्रापित नहीं करना है, अपने आप को वरदानों से भरपूर करना है। जो आज के वरदान में बाबा ने कहा हुआ है कि तीनों ही संबंध से अधिकार के स्मृति में इमर्ज रख हर कदम उठाओ। अधिकारी बनके कि मैं नहीं तो कौन, मैं सर्वशक्तिवान की संतान, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। इसको बहुत गहराई से अपने फीलिंग में लाना। जो भी भाई बहनें अपने बीके लाइफ में विघ्न का अनुभव करते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते, उनको इन तीन स्वमान की गहराई में जाके अपने हर कर्म में इसको इस्तेमाल करना है। नंबर वन, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। जैसे कल भी बताया, सर्वशक्ति आए वहां सफलता है, तो उसी के साथ सफलता मेरा ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है। और तीसरा, मैं कल्प कल्प की विजयी रतन आत्मा हूँ। अगर आप ऐड करना चाहते हो तो चौथा ऐड कर सकते कि मैं विघ्न विनाशक हूँ। ये चार बातें आपको हर कर्म में सफलता दिलाएगी ही। सिर्फ ये सबकॉन्शियस में ऑटोमेटिक मोड पे जाना चाहिए। तो इसका अभ्यास करें, हर कर्म में हर समय बैलेंस रखें तो ब्लेसिंग प्राप्त होगी। ब्लेसिंग मांगनी नहीं पड़ती है, ब्लेसिंग ऑटोमेटिकली मिलती है। लोग भगवान के मंदिर में जाके ब्लेसिंग मांगते, कृपा करो, आशीर्वाद करो, तो भगवान कहता है नहीं, मैंने तुम्हारे ऊपर कृपा कर दी है, मेरी कृपा है, मेरी मुरली है। तो मुरली का मनन चिंतन करके इन स्वमान का अभ्यास करेंगे तो अपने आप अपने को वर्षा दे देंगे, वरदान से भरपूर करेंगे अपने आप को। तो अपने आप को बिल्कुल हल्का छोड़ देंगे, सिर से लेके पाँव के अंगूठे तक संपूर्ण शरीर बिल्कुल रिलैक्स, दोनों हाथ दोनों पैर शांत और रिलैक्स। ध्यान दो आंखों के बीच में, महसूस करेंगे इस शरीर रूपी मंदिर में मैं एक दिव्य प्रकाश हूँ, परम पवित्र हूँ, पवित्रता के सागर की संतान हूँ। पवित्रता का सागर शिव बाबा पवित्रता का प्रकाश मेरे पास भेज रहा है। शिव बाबा के इस प्रकाश से मेरे जन्म जन्मांतर के पाप कर्म भस्म हो रहे हैं। मैं आत्मा फिर से स्वच्छ और पवित्र बनते जा रहे हूँ। हर एक के लिए शुभ भावना और शुभ कामना नेचुरली मेरे द्वारा निकल रही है, क्योंकि मैं परम पवित्र आत्मा हूँ। सफलता मेरा ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है। बाबा ने मुझे वरदानों से भरपूर कर दिया, मैं वरदानी आत्मा हूँ। संकल्प, बोल और कर्म द्वारा हर क्षण हर समय मेरे द्वारा वरदान निकलते हैं।
जिसके ऊपर भी मेरी दृष्टि पड़ती है उस आत्मा का कल्याण हो जाता है। इतनी शक्ति बाबा ने मेरे अंदर भर दी है। कोई भी आत्मा मेरे द्वारा खाली हाथ नहीं जाती है। मैं उसे ईश्वरीय प्यार का अनुभव कराने वाली महान परम पवित्र आत्मा हूँ। मुझे बहुत हल्का लग रहा है, मैं बहुत खुश हूँ, प्रसन्न हूँ। ओम शांति शांति शांति। सर्वशक्तिवान बाप हमेशा मेरे साथ है, उसका वरदानी हाथ मेरे सिर के ऊपर है। बाबा मुझे दृष्टि दे रहा है और बहुत प्यार से बाबा मुझे कह रहा है कि बच्चे तुम मेरे हो, तुम कल्प कल्प के विजयी रतन हो, सफलता तुम्हारा ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है। बाबा ने अपना वरदानी हाथ मेरे सिर के ऊपर रखा। बाबा मुझे कह रहा है कि तुम्हारी विजय निश्चित है, निश्चित है, निश्चित है। जाओ विश्व का कल्याण करो, मेरी सर्व शक्तियां तुम्हारे साथ है, तुम्हें कोई रोक नहीं सकता। मैं बहुत खुश बाबा से दृष्टि लेकर बाबा की बाहों में समा रहा हूँ और बाबा को दिल से धन्यवाद दे रहा हूँ। मेरा बाबा, मीठा बाबा, प्यारा बाबा, दुलारा बाबा, सच्चा बाबा और अच्छा बाबा, दयालु बाबा, कृपालु बाबा, वाह बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। अच्छा, ओम शांति।